नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका इस वीडियो में। इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे BTSC ANM 10709 vacancy को लेकर, जिसमें कि एक नोटिस वायरल हो रहा है जिसमें लिखा गया है कि आज के डेट में आप लोगों का मेरिट लिस्ट आने वाले हैं। तो उसमें कितनी सच्चाई है, क्या कुछ नोटिस है, वो सारे कुछ हम इसमें बताएंगे। आपकी जो काउंसलिंग का डेट है वो क्या कुछ रहने वाले, कब से आपके काउंसलिंग होने जा रहे हैं, क्या कुछ ऑफिशियली नोटिस है, ये सारे कुछ हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे। तो चलिए हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं। यदि आप चैनल पर नए तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा और इससे आपको बीटीएससी का हर एक खबर आपको पल पल पे मिलते रहेंगे। तो चलिए हम लोग चलते हैं वो नोटिस के तरफ और नोटिस जानते हैं क्या कुछ है और किसके द्वारा यह प्रकाशित किया गया है। आप इसमें देख सकते हैं दिया गया hashtag state health society Bihar और इसके जो ये जो नोटिस निकाला गया इसमें दिया गया है कि BTSC ANM 10709 merit list, Bihar ANM 10709 पोस्टों का मेरिट लिस्ट आज जारी किया जाएगा। अभ्यर्थियों के काफ़ी लंबे समय से bihar anm 10709 पदों की मेरिट लिस्ट का इंतजार था। आज अभ्यर्थी का इंतजार समाप्त हो, होते हुए दिखाई दे रहे हैं। अब, अब बिहार स्वास्थ्य विभाग के ऑफिशियली वेबसाइट के अनुसार एएनएम 10709 पदों की आयोजित भर्ती पर अंतिम रिजल्ट यानी मेरिट लिस्ट आज जारी किया जाएगा। तो ये आप देख सकते हैं ये नोटिस वैसे कि वैसे ये अभी ऑफिशियली बीटीएससी का जो दो साइट है उस पर नहीं दिया गया है। तो जब तक ऑफिशियली मेरिट लिस्ट के रिगार्डिंग ऑफिशियली नोटिस नहीं आएगा तब तक हम लोग नहीं कर सकते कि आपका रिजल्ट आने वाला है, जो मेरिट है वो आने वाले हैं। लेकिन आप लोगों के रिजल्ट के रिगार्डिंग हम बता दें, जैसे कि बीटीएससी के तरफ से एक नोटिस जारी किया गया, उससे पता चलता है कि स्वास्थ्य विभाग की जो भी वैकेंसी है उसको क्लियर कर रहा है बीटीएससी और जल्द ही आपका रिजल्ट आने वाला है। वो नोटिस भी हम आपको दिखाते हैं, जैसे कि हमने पिछले वीडियो में भी चर्चा किए थे। उस ये नोटिस देख सकते हैं जो कि ये ऑफिशियली नोटिस जारी किया गया था, लेकिन ये विज्ञापन संख्या एक दो हज़ार बाईस ट्यू, ट्यूटर नर्सिंग के लिए है। जैसे कि आप लोगों की जो नर्सिंग के पद पे बहाली होंगे, इनका भी नर्सिंग पोस्ट ही होता है, इनका नाम और इसकी जो पोस्टिंग की जो पोस्ट है तो उसका डिफरेंट होंगे थोड़े आपसे। तो ये 2022 की जो वैकेंसी है, जो कि इसमें सारा कुछ दिया गया है कि एक एक जन चौबीस जनवरी को ही इनका फॉर्म का अप्लाई हो रहा था, जो जो कि तेईस फरवरी तक चला था। और इन्हीं के रिगार्डिंग इनकी जो मेरिट है, मेरिट कहीं ना कहीं इसका भी बन के तैयार हो रहा है, रिजल्ट की प्रोसेस हो रही है, रिजल्ट की जो जितने भी प्रोसेस है वो तैयार हो चुका है, कहीं ना कहीं रिजल्ट इनका बन चुका है। इसलिए यह आपत्ति का दर, आपत्ति दर्ज करने का लिंक एक्टिव कर रहा है, जो कि आप देख सकते हैं आज ही इनका जो आपत्ति दर्ज करने की जो लिंक है वो एक्टिव किए जाएंगे। तो जब भी B T S C कोई भी आपत्ति का, कोई भी वैकेंसी में आपत्ति का ऑब्जेक्शन लिंक एक्टिव करता है तो कहीं ना कहीं उसके बाद जो रिजल्ट है वो प्रकाशित कर देता है। तो आज इनका ऑब्जेक्शन लिंक एक्टिव होने वाले हैं और जैसे ही एक्टिव होंगे लिंक, हम आपको सारे कुछ बताएंगे कि कैसे आपको किस तरीके से ऑब्जेक्शन करने हैं। तो इनके रिजल्ट आने वाला और ये भी स्वास्थ्य विभाग के ही वैकेंसी है तो और बीटीएससी के द्वारा ही निकाला गया था, तो बीटीएससी ही इनका सारा प्रोसेस करेगा। तो इनके वैकेंसी जब क्लियर कर रहा है तो स्वास्थ्य विभाग के सारे वैकेंसी को क्लियर करेंगे, जैसे कि एन एम अठासी सौ तिरपन वाला तो सारा प्रोसेस हो ही चुका है, आधे से ज़्यादा अभ्यर्थियों का पोस्टिंग भी हो चुका है, तो सिर्फ अब आप लोगों का वैकेंसी बच गया है। तो यदि आप लोग का पहले दे देता तो इन सब के साथ ज़्यादा ये सब ज़्यादा स्ट्राइक कर देते, क्योंकि इनका पहले का वैकेंसी आप देख सकते हैं कि इसका फॉर्म फिलिंग भी एक एक जन चौबीस जनवरी को ही हुआ था, तो कहीं ना कहीं इनका रिजल्ट पहले देना था। इसके बाद आप लोग का रिजल्ट निश्चित रूप से आ जाएंगे, तो आप लोग कुछ दिन और वेट करिए, आप लोगों को भी ऐसे ही ऑब्जेक्शन लिंक देखने को मिलेंगे और ऑब्जेक्शन लिंक दे दिया जाएगा तो उसके बाद आप लोगों का रिजल्ट आ जाएंगे। तो और भी बीटीएससी की तरफ से कोई भी जानकारी हमें पता चलेंगे या ऑफिशियली कोई भी जानकारी हमें पता चलेंगे तो हम आपको निश्चित रूप से बताएंगे। तो चैनल के साथ आप बने रहे, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों में शेयर भी कर दें। तो चलिए हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.